तो क्या हाल है यारो आप से भी दमडिया फस्ट ग्लास हूंगे तो बेस्किलिए आज किस वीडियो आपको बाता आने वाला हूँ आप किसी भी रीजन से अपना यूटूब चैनल डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद अपने फोन से अपना यूटूब चैनल डिलीट कर सकते हैं वह भी इजी स्टेप्स में तो अगर आप भी अपना YouTube चैनल डिलीट करना चाहते हैं तो पूरा वीडियो एंड तक का देगे ना वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर देना चैनल पे नायो चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो आपको चैनल पर बैक टू बैक मिलते रहेंगे चलिए आज का इंटरस्टिंग वीडियो स्टार्ट करते हैं बीना जिदे रहीगे Let's Begin All right guys मैं आगे हैं अपने मुबाइल होम स्कीन पे तो मैंने Chrome ब्राउजर ओपेन कर लिया आपको स्कॉल डाउन करना है तो यहां पे आपको लिखाद दिख जाएगा desktop site इस पे आपको टिक कर देना है जैसे आप टिक करेंगा तो desktop जैसा आपके समने open होके आ जाएगा So guys यह open होके आगया तो side में आपकी profile दिख जाएगी इस पे आपको क्लिक करना है तो क्लिक करने के बाद जो भी आपकी email आइडियो यहां से आपको select कर लेनी है ठीक है select करने के बाद यहां पे आपको manage your google account पे क्लिक करना है So मैंने इस पे क्लिक कर दिया जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका google page open होके आ जाएगा गूगल email का उसके बाद तीसे नंबर पे आपको data का option मिल जाएगा इस पे आपको click करना है तो एक page open होके फिर आएगा तो आपको scroll down करते हुए चले जाना ठीक है So यहाँ पे आपको go to google download इस पे आपको इस पे click करना जैसे आप इस पे click करेंगे तो यहाँ पे आपको checking your data तो यहाँ पे आपको बहुत सरे options देखने को मिल जाएगे जहाँ पर आपकी email लगी हुए तो आपको scroll करते हुए चले जाना है So यहाँ पे so नहीं हो रहा तो यह क्या करना है आपको three dots पे फिर से click करना है तो यहाँ पे आपको desktop side पे फिर से tick कर लेना है So मैंने कर दिया अभी मैं scroll करता हूँ नीचे So अभी यह page reload हो रहा है Checking your data थोड़ा wait कर लेते हम So यहाँ पे open हो जाना हुए तो मैं फिर से scroll डाun करता हूँ तो यहाँ पे आपको YouTube caution दिख जाएगा इस पे आपको click करना है, जैसा है आपダjos तो 9AY दोúsica इन पे आपको times करना से पिर से आपको scroll करना है तो मैं यहाँ पर दिखा दूँ तो उसके बाद यहाँ पर आपकी email का password आपको डानना है verify करने के लिए ठीक है जो भी आपका email का password हो तो यहाँ से आपको enter कर देना तो चलिए मैं enter कर देता हूँ और आपको check कर लाएं नहीं है कि वही email है या दूसरी है ठीक है so guys password enter करने के बाद next पर आपको click कर देना जैसे हम next पर click करेंगे एक page फिर redirect होके आएगा ठीक है तो थोड़ा wait कर लेता है तो यहाँ पर आगया so आपको scroll down करके जाना है तो यहाँ पर आपको delete के YouTube के side में आपको delete का और एक option दिखेगा इस पर आपको click करना है so जैसे आप इस पर click कर देंगे एक page redirect होके फिर आएगा आएगा आपके समने तो फिर से आपको password डालना है verify करने के लिए तो चलिए मैं यहाँ पर आपना password enter कर देता हूँ so मैंने password अपना एंटर कर देवे हैं फिर से next पर click करता हूँ जैसे मैं next पर click करूँगा तो यह page reload हो रहा है तो थोड़ा wait कर लेते हैं so यहाँ पर एक option आजाएगा फिर एक page redirect होके आएगा तो यहाँ पर आपको दो options दिखेंगे ठीक है तो दूसरे option पर आपको permanent delete my account इस पर आपको click करना जैसे आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ permission देनी पड़ेंगे ठीक कुछ जानकारी है देगा यहाँ पर तो आपको इस box को tick करने के बाद यहाँ पर delete my account इस पर आपको click कर देना है जैसे आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको अपनी email id डालनी है ठीक है जो भी आपकी email id हो यहाँ पर आपको लिखी दिख जाएगी तो यही email id आपको यहाँ पर आपको डाल देनी है तो चलिए मैं डाल देता हूँ जैसे यहाँ पर मैंने email id डाल दिए उसके बाद delete my account पर click कर देना है आपको अभी यह डिलीट हो रही है मेरा YouTube चैनल में डिलीट हो चुका है ठीक है हुआ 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 है